जब भी हमारा कोई प्रयास विफल होता है या हमारा काम विफल होता है, उसमें कमी रहती है हमारी निष्ठा और भावना की, कई बार उस विधि की, क्रियान्वयन की और कई बार वक्त की और कई बार भाग्य की। सभी चीज़ें मिल जाती हैं जब उस वक्त हमारा हर प्रयास विफल होता चला जाता है, हर प्रयास असफल हो जाता है। ऐसे ही बहुत सारे माता पिता भी कहते हैं कि कुछ भी करो, बच्चों का विवाह योग नहीं बन रहा है। बच्चे खुद भी कहते हैं कि बहुत कुछ कर लिया लेकिन फिर भी शादी नहीं हो रही है। तो ऐसे में जिस तरह से मैंने कहा कि हमारे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ, कोई ना कोई बात की कमी रह जाती है, जब हमें पता नहीं चलता है कि वो कमी रह गई है और हमारे सारे प्रयास धरे के धरे रह जाते हैं। लेकिन सावन का महीना जो है वो आप सभी जानते हैं कि भोलेनाथ माँ पार्वती को प्रिय महीना है और भोलेनाथ माँ पार्वती बच्चों के विवाह योग को लेकर हर प्रकार का जो दोष है उसको शमन करते हैं। आपके कितने भी ग्रह नक्षत्र खराब हों, अगर आपने एक बार लगन लगा ली, एक बार ये सोच लिया कि कुछ भी हो जाए चाहे मैं भोलेनाथ माँ पार्वती को समर्पित करता हूँ, करती हूँ अपनी इस बात को, इस समस्या को, वो ही हल करेंगे, तो निश्चित तौर पर आपको उसका हल मिलता है। आपके प्रयास सफल होते चले जाते हैं। एक बार भोलेनाथ माँ पार्वती पर छोड़ के देखिए इस बात को। अब बात करते हैं कि ये जो अवसर आया है 2023 सावन का, इसमें भोलेनाथ माँ पार्वती की रोज़ाना दो महीने पड़ेंगे। दोनों महीने में आपको रोज़ाना कोई ना कोई ऐसा छोटा सा एक काम पकड़ लेना चाहिए, बिल्कुल छोटा सा, जिसे आप रोज़ कर सकते हो। बहुत सुनहरा अवसर है, एक ही महीने का सावन होता है, अब की बार दो महीने हैं, तो कोई भी एक काम छोटा सा पकड़ लीजिए भोलेनाथ माँ पार्वती के लिए, उनके निमित्त, उनके लिए भावना करते हुए कि हमारा ये काम है, हमारी ये समस्या का समाधान हमें मिल जाए तुरंत आपके पूजा आराधना से, तो वो तुरंत मिलेगा आपको, मिल ही जाएगा ज़रूर। आप विश्वास करके देखें एक बार, निश्चित तौर पर। बात करेंगे कि छः जुलाई को जो गुरुवार पड़ रहा है, गुरुवार के दिन है संकष्टी चतुर्थी यानी कि gnesh chturthi. gnesh chturthi के दिन एक छोटा सा उपाय करें भगवान गणेश के निमित्त, भोलेनाथ के निमित्त। मैं एक बात और आपको कहना चाहूँगी यहाँ कि अगर आप पूरे सावन के दोनों महीने गणपति भगवान को, भोलेनाथ को और माँ पार्वती को ये एक छोटी सी चीज़ अर्पित रोज़ाना करना शुरू कर देते हैं, तो आप यकीन मानिए आपकी हर हालत में समस्या का समाधान होगा। यानी कि बच्चों के विवाह नहीं हो रहे हैं, माँ ही पकड़ ले इस बात को कि माँ ही करना शुरू कर दे, तो ज़रूर बच्चों के विवाह योग बनेंगे। बच्चे खुद अगर करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ज़्यादा असरदार होगा ये उपाय जो मैं आज बता रही हूँ। तो उनको रोज़ाना अगर वो करें उसमें कुछ भी खर्चा नहीं है। आपको थोड़ा सा मेहनत करके बस मंदिर जाना होगा और ये काम करके आना होगा। अन्यथा आप सावन में जितने भी चतुर्थी पड़ रही हैं उसको कर लीजिए, जितने भी बुधवार पड़ रहे हैं बुधवार को कर लीजिए, लेकिन 6 जुलाई को जो गुरुवार पड़ रहा है उस दिन आप क्या करिएगा, आपको चाहिए 9 शमी पत्र। अब आप कहेंगे कि आपने तो लिखा है 5 शमी पत्र और अब बता रहे हैं 9 शमी पत्र, तो बिल्कुल आपको 9 शमी पत्र ही लेना है। 9 शमी पत्र लेकर आपको एक दीपक लेकर और एक लोटा जल का लेकर भोलेनाथ के मंदिर जाना है। ये गुरुवार का gnesh chturthi के दिन का उपाय है। इसलिए मैंने कहा है कि इस उपाय को आप हर बुधवार को सावन के दोनों महीने में या हर चतुर्थी पर कर सकते हैं लगातार। आप देखेंगे तुरंत मनोकामना पूरी होगी। बच्चों के विवाह योग जो विघ्न पड़ रहे हैं ना, क्योंकि आप जानते हैं गणपति बप्पा विघ्न हरता है, और जो विघ्न पड़ रहे हैं, जो रुकावटें लग रही हैं, वो सारी की सारी एक बार में ही समाप्त हो जाएंगी। करना क्या होगा, मंदिर जाइएगा, मंदिर जाने के बाद भोलेनाथ के पास बैठिएगा एक बार तो सबसे पहले उनसे विनती प्रार्थना करिएगा, है ना। भोलेनाथ का शिवलिंग हो उसके पास बैठें और वहाँ पर बैठने के बाद आपके पास जो 9 शमी पत्र हैं, 9 शमी पत्र में से 5 शमी पत्र अलग कर लीजिए, बाकी वाले शमी पत्र अलग रह गए। अब पहले 5 शमी पत्र अपने हाथ में ले लीजिए और गणपति भगवान का ध्यान करते हुए विनती प्रार्थना करिए कि मैं जो उपाय करने जा रहा हूँ उसमें आप सफलता दें, जो भी विघ्न बाधाएं आ रही हैं वो सारी रुकावटें आप दूर करें। ऐसा कहते हुए सबसे पहले जो शिवलिंग में गणपति भगवान का स्थान होता है, अब मैंने दिखा दिया है, आप देख लीजिए गणेश जी का स्थान कहाँ पर है, बप्पा का। वहाँ पर एक एक शमी पत्थर मयूर ध्वज का नाम लेते हुए, मयूर ध्वज विघ्न हर्ता, मयूर ध्वज विघ्न हर्ता, ऐसा एक एक बार एक एक पत्ता वहाँ पर अर्पित करें गणपति भगवान को। 5 शमी पत्र में से एक एक शमी पत्र इस प्रकार से मयूर ध्वज विघ्न हर्ता और अपने विवाह की कामना बोले, मयूर ध्वज विघ्न हर्ता और अपने विवाह की कामना बोले। ये करते हुए आपको पांचों के पांचों इस तरह से 5 बार नाम लेते हुए भगवान मयूर ध्वज का गणपति भगवान के स्थान पर अर्पित कर दीजिए। ये 5 के 5 आप अब 5 अर्पित करने के बाद वहाँ पर एक छोटा सा गुड़ का टुकड़ा भी अर्पित कर दीजिए गणपति भगवान को। आप सभी जानते हैं गुड़ गणपति भगवान को बहुत प्रिय है और उनको ज़रूर और ज़रूर हर हालत में अर्पित करना चाहिए। एक छोटा सा गुड़, गुड़ का टुकड़ा, यानी कि चतुर्थी है उस दिन, वहाँ पर ज़रूर अर्पित करें जहाँ आपने गणेश जी को शमी पत्र अर्पित किए हैं। अब आपके पास रह गए हैं 4 शमी पत्र, जिसमें से 3 उठा लीजिए, तीनों हाथ में लेके अब उनके पिताजी यानी कि भोलेनाथ को याद करिए। नमः शिवाय नमः शिवाय करते हुए 3 शमी पत्थर हाथ में लेकर भोलेनाथ से विनती प्रार्थना करिए कि हम जिस काम के लिए आपसे प्रार्थना कर रहे हैं कृपया उसमें शीघ्रता सफलता दें, शीघ्र से शीघ्र विघ्न बाधाएं सारी हटाकर सफलता दें, हमारी मनोकामना पूर्ण करें। माता पिता हों तो बच्चों के लिए बोल दें, बच्चे हों तो स्वयं के लिए बोल दें, खुद के लिए बोल दें। अब वो तीन शमी पत्थर जो हैं, आपके पास एक लोटा जल है, वो एक लोटा जल अर्पित करें। सबसे पहले एक लोटा जल अर्पित करने के बाद भोलेनाथ को, उसके बाद से वो तीनों शमी पत्थर एक साथ भोलेनाथ को अर्पित कर दीजिए। नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय कहते हुए तीनों शमी पत्थर अर्पित करने के बाद भोलेनाथ के आगे नमस्कार करिए, उनके मंत्रों का जाप करें, शिव चालीसा पढ़ें, गणेश चालीसा पढ़ें, कुछ भी पढ़ें, गणेश संकट नाशन स्तोत्र का पाठ कर लें वहाँ पर। इनमें से कुछ भी कर सकते हो तो करें, और करने के बाद वहाँ से उठें, वो दीपक उठाएं और एक शमी पत्र जो आपके पास रह गया उसको उठाएं, आकर बाहर की तरफ आएं। बाहर आते हुए आपको बाहर कदम जैसे रखें, आपके लेफ्ट साइड में ये शिव भगवान की चौखट पर यहाँ पर वो शमी पत्थर जो गणेश भगवान के यहाँ से बचा हुआ था वो वहाँ पर अर्पित करें। साइड में अर्पित करने के बाद उसके पास जलाएं एक घी का दीपक, वहाँ पर प्रज्वलित करें और बैठकर वहाँ गणपति भगवान को विनती प्रार्थना करें कि शमी पत्र मैंने यहाँ अर्पित किया है भगवान की चौखट पर, मैं आपके चौखट पर अपनी विनती प्रार्थना लिए खड़ा हूँ या खड़ी हूँ, आप हमारी मनोकामना शीघ्र अति शीघ्र पूर्ण करें, बच्चों को विवाह योग बनाएं, जितने भी विघ्न बाधाएं हैं सब दूर करें, हम आपके सहारे आपके आश्रय बैठे हैं ये सारी समस्याएं लेकर। इतना कहते हुए भोलेनाथ के, गणपति भगवान को, भोलेनाथ को याद करते हुए वहाँ पर दीपक प्रज्वलित करके आ जाएं घर को। आप देखेंगे तुरंत बच्चों के विवाह योग बनेंगे, इसी सावन के महीने में विवाह योग बनेंगे और तुरंत बच्चों का विवाह योग होगा। गणपति भगवान सारी विघ्न बाधाएं एक बार में ही समाप्त कर देंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय गणपति बप्पा, हर हर महादेव जरूर लिखें। Thanks for watching.